नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और लेटेस्ट कंसेप्ट की बेबी फीडिंग के बारे में है, वो है Baby Led Weaning के बारे में। जी हाँ, Baby Led Weaning latest concept है बेबी फीडिंग के बारे में और अमेरिका और यूके में तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और इंडिया में भी अब काफ़ी पेरेंट्स इसको एक्सेप्ट करने लग गए हैं। तो आखिर Baby Led Weaning क्या होती है, कैसे की जाती है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इन सब के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए, बच्चों को छः माह तक एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग करना होता है। ये बात मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, हर वीडियो में बोलता हूँ और आप लोग जानते भी होंगे। छः माह तक तो आपको बच्चे को माँ का दूध ही पिलाना है एक्सक्लूसिवली। छः माह के बाद बच्चे को कॉम्प्लीमेंट्री फीड से स्टार्ट करनी है, ये भी बहुत ही ज़रूरी है। छः माह के बाद बच्चे को हर हालत में अच्छे न्यूट्रिशियस कॉम्प्लीमेंट्री फीड्स स्टार्ट कर देनी चाहिए। अब ट्रेडिशनली अब तक हम लोग जो कहते आ रहे हैं और अब तक जो फॉलो किया जाता है वो यह है कि शुरुआत में बच्चे को सॉलिड्स जब दिए जाते हैं, इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, तो बच्चे को प्यूरी फॉर्म में दिए जाते हैं। चम्मच से बच्चे को दिया जाता है या अंगुली से इसको कुछ कुछ चटाया जाता है प्यूरी फॉर्म में, जैसे कि सेरेलैक वगैरह हो गए रेडीमेड फॉर्म्स में जो बाज़ार में अवेलेबल है, या घर पे बनी पतली पतली खिचड़ी दलिया वगैरह उसको पीस के, किसी को भी राइस को, माँ को इस तरह की चीज़ें करके पीस के पतला पतला एकदम पेस्ट फॉर्म में बना के बच्चे को अंगुली से चटाया जाता है या फिर चम्मच से दिया जाता है प्यूरी फॉर्म में। तो ये ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है। देखिए, जो Baby Led Weaning है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और पॉपुलर कॉन्सेप्ट है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। इसमें प्यूरी फॉर्म में जो दिया जाता है बच्चे को विनिंग के समय छः माह के बाद, वो पूरा का पूरा बाईपास कर दिया जाता है और बच्चे को डायरेक्टली सॉलिड्स ऑफर किए जाते हैं, फिंगर फूड ऑफर किए जाते हैं। बच्चा स्वयं अपना खुद अपने हाथ से खाना खाता है डायरेक्टली, यस, और इसको Baby Led Weaning कहते हैं। अब आप सोचेंगे कि ये कैसे possible, how is it possible, but yes it is possible. देखिए, इसके तीन प्रिंसिपल्स हैं। पहले मैं आपको बताऊंगा कि उसको किस तरह से किया जाता है और उसके बाद इसके बेनिफिट्स आपको बताऊंगा। तो इसके जो करने के तीन प्रिंसिपल्स है, सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि Baby Led Weaning जो है उसका बेस्ट टाइम होता है वो छः माह पे आपको शुरू कर सकते हैं आप बच्चे को। इसके लिए आपको बच्चे को थोड़े से क्यूज़ आपको आइडेंटिफाई करने होंगे पेरेंट्स को कि whenever baby their baby is ready, whenever there is baby is willingful to adopt this concept, वो उनको कुछ क्यूज़ बेबी से आइडेंटिफाई करने होंगे कि यस अब बच्चा इतना मैच्योर हो गया है कि वो Baby Led Weaning स्टार्ट कर सकता है। और जिस जैसे इस तरह के सिग्नल्स मिलते हैं तो ये प्रोसेस चालू कर दिया जाता है। देखिए, इसमें सबसे पहले तो आपको घर पे जो बनाओ, सबसे मेन जो प्रिंसिपल है जो घर पे जो खाना बनता है बाकी फैमिली मेम्बर्स के लिए, हमारे लिए, पेरेंट्स के लिए जो खाना बनता है, बच्चों के, बाकी बच्चों के लिए, बड़े बच्चों के लिए खाना बनता है, वही खाना आपकी बेबी के लिए बनाया जाता है। नथिंग, कुछ भी स्पेशल अलग से कुछ बेबी फूड तैयार नहीं किया जाता। यस, अलग से कोई भी बेबी फूड तैयार नहीं किया जाता है। तो फिर वो किस तरह से बच्चे को खिला सकते हैं? आप जो खा रहे हैं, यस, खिला सकते हैं। थोड़ा सा आपको यह है कि उसमें कम मिर्च मसाले का होना चाहिए, बहुत ही कम नमक का होना चाहिए। इसमें आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और उसके बाद आप उसका जो फॉर्मेट है वो बच्चे के हिसाब से, बच्चे के अकॉर्डिंगली छोटे छोटे फिंगर फूड्स के फॉर्म में आप उसको अलग से बना सकते हैं, लेकिन आइटम्स आपके सारे के सारे वही होंगे जो आप खुद खा रहे हैं। पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपको बच्चे के साथ ही खाना खाना है। तो देखिए, बच्चा जो भी आप लोग करते हैं और बच्चा जो भी देखता है ये सब चीज़ें, तो वो देख के वही बच्चा सब कुछ सीखता है। आप बच्चे के साथ बैठ के खाना खा रहे हैं तो आप किस तरह से खाना खा रहे हैं, कैसे आप इसको च्यू कर रहे हैं, चबा रहे हैं, कैसे आपको स्वालो कर रहे हैं, ये सब चीज़ें बच्चा देख के सीखता है। तो इसका सेकंड प्रिंसिपल यही कि आप बच्चे के साथ आपको बैठना है, पूरे फैमिली मेम्बर्स को एक साथ। इसका तीसरा कॉन्सेप्ट है कि बच्चे को मोटिवेट करना है फिंगर फूड्स के लिए, स्वयं अपने हाथों से खाना खाने के लिए आपको मोटिवेट करना। और बच्चा यूजुअली छः माह का, सात माह का इतना सफिशिएंटली मैच्योर होने लग जाता है, फिंगर ग्राफ्स वगैरह भी आने लग जाती है उसके अच्छे से, तो बच्चा पकड़ के खा सकता है, कंट्रोल कर सकता है। इस जो Baby Led Weaning का सबसे बड़ा बेनिफिट भी यही होता है कि बच्चा कंट्रोल कर सकता है कि बच्चे को कितना खाना है, कब तक खाना है, थोड़ा खाना है, ज़्यादा खाना है, किस तरह का खाना है, हर चीज़ बच्चा कंट्रोल कर सकता है, रेगुलेट कर सकता है। तो ये तीन प्रिंसिपल्स के ऊपर डिपेंडेंट है ये ये जो कॉन्सेप्ट है Baby Led Weaning का। अब बात करते हैं कि इसके क्या क्या एडवांटेज है, आखिर ये क्यों फॉलो किया जा रहा है इन दिनों में, लेटेस्ट में इतना ट्रेंडिंग क्यों है Baby Led Weaning. तो देखिए, इसके मल्टीपल एडवांटेजेस है और ये साइंस साइंटिफिकली प्रूवन भी हो चुका है। सबसे पहला तो जैसे मैंने बताया, बच्चों को इंडिपेंडेंस सिखाता है, बच्चे आत्मनिर्भर बनना सीखते हैं, खुद अपने हाथों से खाना खाना डायरेक्टली जितना जल्दी बच्चा सीखेगा उतना जल्दी बच्चा मैच्योर होता है। इसका जो दूसरा फ़ायदा है कि बच्चे की जो फाइन मोटर स्किल्स है वो डेवलप होती है। देखिए, बच्चे को अगर आप स्पून से खुद खिला रहे हैं तो बच्चे अपनी अंगुलियाँ वगैरह कुछ भी काम में लेना नहीं सीखता है, अपनी हेड जो है आपके पोस्चर, बॉडी पोस्चर किसी भी तरीके को इन्वॉल्व नहीं करना चाहता, क्योंकि वो एक डायरेक्टली आप उसको बस डायरेक्टली इसको दे रहे हैं आप। लेकिन Baby Led Weaning के अंदर बच्चा सब अपनी पूरी बॉडी को काम में लेता है इस चीज़ के लिए, और ख़ास तौर से फिंगर्स को, तो फाइन मोटर और ग्रॉस मोटर स्किल्स दोनों बच्चे की अच्छे से डेवलप होती है। एपिटाइट कंट्रोल, यस, बच्चा अपनी एपिटाइट को कंट्रोल करना सीखता है।
अगर आप चम्मच से खिलाते हैं तो पता नहीं होता, बच्चा कई बार ओवर ईट कर जाता है जिसकी वजह से बच्चा ओबीज हो सकता है। लेकिन इसके अंदर बच्चा खुद अपनी एपिटाइट को कंट्रोल और रेगुलेट करना सीखता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है जो इसके लिए लाइफ टाइम इसके काम में आती है कि बच्चे को कितना खाना बच्चा खुद कंट्रोल करना सीखता है और जिसकी वजह से बच्चे के आगे जाके जो भी मेल न्यूट्रिशन है या ज़्यादा मोटापे होने की जो संभावना है वो न के बराबर होती है। इसका अगला फ़ायदा है कि आपको अलग से स्पेशल मील बच्चे के लिए बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। कितना आपका काम आसान हो जाता है, अलग से कोई मील नहीं बनाना, आप जो मील बना रहे हैं वही आपको बच्चे को, आपके शिशु को सर्व करना है। तो इससे आपकी परेशानियां काफ़ी हद तक कम हो जाती है। इसका फ़ायदा ये भी कि बच्चा स्वयं खाता है तो फिर अलग-अलग तरीके के टेस्ट को वो एक्सपीरियंस करता है, अलग-अलग टेक्सचर्स की फूड को वो एक्सपीरियंस करना चाहता है। तो इससे बच्चे की जो टेस्ट है वो डेवलप होती है और बच्चे आगे जाके पिकी ईटर्स नहीं बनते हैं। Baby Led Weaning का एक और जो स्पेशल एडवांटेज है वो होता है फैमिली बॉन्डिंग इम्प्रूव होती है, फैमिली बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग होती है, क्योंकि सारे फैमिली मेम्बर्स एक साथ बैठ के बच्चे के साथ खाना खा रहे होते हैं, बच्चे के साथ इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, बच्चा सबको देख के सीख रहा होता है, डेवलप हो रहा होता है, अपने आप को, अपनी ईटिंग स्किल्स डेवलप करता है। तो ये आगे जाके बच्चे के साथ बॉन्डिंग आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है इस तरह की Baby Led Weaning की अगर आप करते हैं तो। तो ये इतने मल्टीपल एडवांटेजेस हैं इस Baby Led Weaning की, तो इसलिए ये कॉन्सेप्ट आज की तारीख में काफ़ी पेरेंट्स के द्वारा फॉलो किया जा रहा है। Baby Led Weaning के कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, अगर आ, क्योंकि थोड़ा सा मैसी हो सकता है, बच्चा अपनी अंगुलियों से एक्सपेरिमेंट करता है तो it could be slightly messy. दूसरा, कई बार बच्चा प्रॉपर तरीके से फीड नहीं कर पाता है तो कई बार कुछ न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी रह सकती है। अदरवाइज़ इसके कोई मेजर कुछ भी डिसएडवांटेजेस या ड्रॉबैक्स नहीं है। Baby Led Weaning करते समय आपको कुछ प्रिकॉशंस को डेफिनेटली फॉलो करना है। कुछ भी इसी किसी भी तरीके का कुछ ऐसा फूड नहीं दे जो बच्चे के लिए चोकिंग हजार्ड हो सकता है। दूसरी चीज़, जब भी आप Baby Led Weaning करें बच्चे को पूरी तरीके से अच्छी तरीके से आपको सुपरवाइज करना है। नंबर थर्ड, जब भी आप Baby Led Weaning करें बच्चे को अपराइट पोजीशन में, सिटिंग पोजीशन में अच्छे से बैठा के ही आपको आ, करनी है Baby Led Weaning. इसके अलावा आपको एलर्जिक रिएक्शंस का भी ध्यान रखना है, क्योंकि आप डायरेक्टली सॉलिड फूड जो आप खुद खा रहे हैं अपने बच्चे को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं और कुछ फूड्स बच्चे के लिए एलर्जिक हो सकते हैं, तो आपको इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रखना है। इस तरह से आज की वीडियो में मैंने आपको Baby Led Weaning के बारे में बताया, जो बहुत ही लेटेस्ट और ट्रेंडिंग कॉन्सेप्ट है और डेफिनेटली बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। Thank you.